नवस्कार मेरे प्यारे मित्रों मैं पंडित राजगुरु सर्मा आप सभी के एक बार फिर से हमारे सब्द ग्यान यूटूब चैनल में स्वागत है हमारा आज का टोपिक यह है कि यदि कोई आपका अपना रुष्ठ हो गया है और वो आपके मनाने में नहीं आ रहा है चाहे वो किसी इस्त्री का पती हो या फिर किसी पती की पतनी हो बेटी हो बेटा हो माता हो पिता हो भाई हो यदि आपका कोई भी अपना आपसे रुष्ठ हो गया है आपसे दुस्मनी करे बैठा है आपसे सत्रूता करे बैठा है आपसे बात करना नहीं चाहता है आपको अपनी सकल नहीं देखाना चाहता है और ना ही आपकी सकल देखना चाहता है यानि कोई भी आपका अपना आपसे रुष्ट है तो उसे मनाने के लिए उसे वसी भूत करने के लिए उसके दिल में अपने पिरती प्यार जगाने के लिए जिसे कहते हैं देहाती भासा में वसी करन यानि उसका वसी करन करने के लिए आपको बहुती सटी और एक छोटा सा घरेलू पाई आपको बता रहा हूं उसे आप करेंगे तो आपके अपने जो रुष्ठ है वो आप से प्यार करने लगेंगे तो आपको क्या करना है इससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ यदि आपने अभी तक हमारे सब्द ग्यान यूटूब चैनल को सस्प्राइब नहीं क्या है तो कल लिजे ताकि आपको हमारी आने वाली हर ग्यान वर्दा कोड वीडियो समय समय पर देखने के लिए मिलते रहे तो दोस्तों बात करते हैं वो पाय क्या है जिससे हमारे अपने हम से प्यार करने लगेंगे तो आपको क्या करना है कि सौमार के दिन आप नहा धोकर पूजा पाट करें और शाम तक ब्रत लखें आप ब्रत जब खोल लोगे पूजा पाट कर लोगे शाम को उसके बाद आपको क्या करना है आपको दो चीजे लेनी है एक घी कवार और दूसरा भांग के बीज बरावर मात्रा में ले लिजे आप तो आपको क्या करना है जो घी कवार है उसको जलाकर राक कर लिजे उसकी भसम बना लिजे जब उसकी भसम बन जाए तो उसमें उतनी ही मात्रा में भ को लगा कर जो आप से रुष्ट है उसके सामने जाया करेंगे तो वो तो वो साथ दिनों के अंदर आप से प्यार करने लगेगा आपके पिर्ति उसके मन में एक प्रेम की भावना जागने लगेगी तो ये बहुत ही सटीक उपाय है यदि आपका कोई भी अपना रुष्ट है परिवार में से तो आप सौमार के दिन ये करें और सौमार से साथ दिन लगातार सुबह सुबह नहा दोकर पूजा पाट करके ये घी कवार का और भांग के बीजों का जो मैंने आपको तिलक तैयार करना है ये लगा कर आप जाया करें उसके सामने तो वो एक हफ्टे के अं उन वयक्तियों से निवेदन है जो वयक्ति इस्तिलक का दुरुपियों करना चाहते हैं यदि आप इस्तिलक का दुरुपियों करना चाहते हैं तो इसका असर नहीं होगा बिल्कुल भी असर नहीं होगा आपकी करी हुई महनत बेका जाएगी क्योंकि हर चीज का इलाज अलग अलग होता है यदि आप चाहते हैं कि मैं किसी लड़की को पसंद करता हूं या कोई लड़की चाहते हैं कि मैं अपने लड़की को पसंद करता हूं ये मुझसे प्यार करने लगे तो वो इस तिलक से नहीं होगा उसका उपाई अलग होता है तो इसलिए ये सिर्फ परिवार क इसका बुरा प्रिवाँ पड़े तो आपसे निवेदन है पहले ही कल को आप हमें बुराई दे हम पर गुलिया उठाए तो आप ऐसा दुरुपियों मत करना सिर्फ जो आपके अपने हैं जिससे आपके संबंद बने हुए आ रहे हैं और वो रुष्ठ हो चुके हैं उनको रा प्रासा भी करता हूं और आपके लिए कामना भी करूंगा जिससे कोई अपना रुष्ठ है इस्तिलक के माध्यम से वो उनसे प्यार करने लगे तो दोस्तों इसी के साथ मैं अपने वानी को देता हूं विरा और आप सभी को करता हूं नवस्कार फिर मिलूए नई ओडियो वीडियो के साथ जब तक के लिए आप सभी को जय हिंद जय भारत